नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए बहुआयामी व्यक्तित्व की धनी, लोकप्रिय, सुपरिचित युवा लेखिका इरा टाक जी की लिखी हुई कहानी फ्लर्टिंग मैनिया। प्रस्तुत है कहानी फ्लर्टिंग मैनिया। विक्रांत ने सुबह जैसे ही अपना फेसबुक ऑन किया, उसे शिवाली ने पिंग किया। Hi dear, good morning. Good morning Sweetu, Vikrant ने जवाब दिया। शिवाली अभी पंद्रह दिन पहले ही फेसबुक पर उसकी दोस्त बनी थी। प्रोफाइल के मुताबिक वो 21 साल की लड़की थी जो जयपुर में ही एक इंजीनियरिंग कॉलेज में फाइनल सेमेस्टर में पढ़ रही थी। कितनी देर तक सोते हो? दस बजने वाले हैं। नींद देर से आई, सारी रात तुम्हें मिस जो करता रहा, विक्रांत ने जवाब दिया। सच में? हाँ और क्या, अपना नंबर दो ना यार, कितनी बार मांग चुका हूँ। मैं कोई आवारा लड़का थोड़ी हूँ, राइटर हूँ यार। मेरी लिखी पांच किताबें आ चुकी हैं मार्केट में, अच्छे एडवर्टाइजिंग जॉब में हूँ। राइटर्स से डर लगता है, बड़े फ्लर्ट होते हैं, मेरा दिल टूट गया तो? शिवानी ने टेक्स्ट किया। पहले दिल तो दो, यकीन मानो टूटने नहीं देंगे। ओके, कहते हो तो मान लेती हूँ। मिलोगे आज? पहले जान लूँ, पहचान लूँ, फिर नंबर क्या दिल भी दे दूँगी। विक्रांत का चेहरा चालीस वाट की एलईडी जैसे चमक उठा। वाओ, बोलो कब और कहाँ? सीसीडी गौरव टावर, शाम पाँच बजे, लेट मत होना, शार्प फाइव, शिवाली ने रिप्लाई किया। ओके डियर, डन, मैं तो पौने पाँच ही पहुँच जाऊँगा। Now give me a tight hug. वो तो मिलोगे जब दूंगी, बाय। शिवानी उसका जवाब सुने बिना लॉग आउट कर गई। विक्रांत के खून का दौरा थोड़ा बढ़ गया था। उसका दिल तेजी से जोर जोर से धड़कने लगा था। बड़ी बोल्ड है यार, आज तो दिन बन गया, सोचते हुए वो चाय बनाने किचन की ओर बढ़ गया। आज ऑफिस में बहुत काम था, शाम तक दो विज्ञापन लिखने थे। बार बार घड़ी पर नज़र जाती, आज घड़ी सुस्त है क्या? खुद से सवाल करते हुए उसने मोबाइल पर टाइम चेक किया, घड़ी तो ठीक थी। तभी उसका मोबाइल बजने लगा। पूजा का फ़ोन था। पूजा उसकी गर्लफ्रेंड थी, जो शहर के एक बड़े इंग्लिश डेली में जर्नलिस्ट थी। फ़ोन के पिक होते ही उसकी झलाई हुई आवाज़ सुनाई दी। सुबह से दो बार फ़ोन कर चुकी हूँ, उठाया नहीं और ना ही कॉल बैक किया। यार थोड़ा बिज़ी था, करने ही वाला था कि तुम्हारा फ़ोन आ गया। कभी तो मुझे लगता है कि मैं ही तुम्हें प्यार करती हूँ, तुम्हें तो कोई मतलब ही नहीं है, पूजा ने चिड़चिड़ाते हुए कहा। फिर वही बात, अरे यार काम तो करना ही होगा ना, सारे दिन तुमसे रोमांस तो नहीं कर सकता। ऐसा है तो प्यार है, ऐसा नहीं है तो प्यार नहीं है। हम्म, अच्छा सुनो, मिलोगे आज? बहुत याद आ रही है तुमको, देखा नहीं चार दिन हो गए। चार दिन ही तो हुए हैं, आज बहुत काम है, मीटिंग्स हैं, संडे को देखते हैं, बाय। विक्रांत ने फ़ोन कट कर दिया, जिससे पूजा का मूड बुरी तरह उखड़ गया।
पूजा बड़ी प्यारी और खूबसूरत लड़की थी। दो साल हो चुके थे उनके अफेयर को। विक्रांत को उसकी रोक टोक पसंद नहीं थी। वो खुद भी पूजा को कभी नहीं रोकता था। वो चाहे जैसे रहे, जिससे चाहे बात करे। कई बार वो चिढ़कर कह भी देता था, please Pooja, I want space, मुझे घुटन होती है। घुटन? मिलते ही कितना हो, वक्त कहाँ देते हो मुझे? अगर स्पेस चाहिए तो अलग हो जाओ एंड एंजॉय योर स्पेस. प्यार में साथ चाहिए होता है, स्पेस नहीं। हफ्ते दस दिन में उनकी भयंकर लड़ाई होती और फिर सुलह हो जाती। ऐसे करते करते दो साल निकल गए थे। पूजा विक्रांत को बहुत प्यार करती थी। उसके प्यार को देखते हुए विक्रांत हमेशा आश्वस्त रहता था। पूजा के घर वाले लगातार उस पर शादी के लिए जोर दे रहे थे, लेकिन वो विक्रांत के अलावा किसी और के साथ शादी की सोच नहीं सकती थी। हालांकि उसके दोस्त और सर्कल में विक्रांत की खड़ूस आदमी वाली इमेज बनी हुई थी। अक्सर पूजा को समझाया जाता कि वो विक्रांत के साथ अपना टाइम ख़राब कर रही है, वो हस्बैंड टाइप मटेरियल है ही नहीं, कईयों के साथ फ्लर्ट कर चुका है। लेकिन जब इंसान प्यार में अंधा होता है तब उसे सही गलत दिखाई नहीं देता। ऐसे पूजा को विक्रांत के सिवा कुछ नज़र नहीं आता था। वो विक्रांत से जब भी शादी के लिए कहती तो वो टाल देता, यार अभी मुझे अच्छे से सेट तो होने दो, साथ तो हूँ ना, अभी भरोसा नहीं है तो शादी के बाद भी नहीं होगा। थोड़ी बहुत कहा सुनी होती, फिर बात आई गई हो जाती। विक्रांत कई सालों से अकेला रहता था। उसके माता पिता दूसरे शहर में थे। हमेशा आज़ाद घूमने वाले को दो पल की कैद भी बुरी लगती है। अपने हिसाब से सोना जागना, खाना पीना, किसी तरह कोई फिक्र या जिम्मेदारी भी नहीं, बस कमाओ और उड़ाओ। पूजा शहर के लिटरेरी सर्कल में सबसे ज़्यादा डिज़ायरेबल लड़की थी। उसके साथ होना फ़ख्र की बात थी, जबकि उसके पीछे शहर के आधे जर्नलिस्ट और एडिटर्स थे, लेकिन पूजा ने विक्रांत को चुना था। पूजा के साथ होना विक्रांत को अच्छा तो लगता था, पर अपनी सहूलियत के दायरे में, और शायद इसी वजह से दोनों में बहुत खटपट होती थी। जहाँ पूजा उसके लिए दिलो जान से समर्पित थी, वहीं वो उसे अक्सर फॉर ग्रांटेड लेता था। वो जिम्मेदारी से बचता था, बंधना नहीं चाहता था। अभी तो विक्रांत जल्दी जल्दी काम निपटाने में लगा था। आज उसे लेट नहीं होना था। भले ही पूजा को आधे एक घंटे इंतज़ार करा ले, पर शिवाली को आधा मिनट भी नहीं। आखिर first impression is the last impression. Gaurav tower उसके ऑफिस से ज़्यादा दूर नहीं था। साढ़े चार बजते ही उसने अपनी सीट छोड़ दी। बाहर निकला ही था कि ऑफिस के गेट पर एक पुराना दोस्त मिल गया। वो छः महीने पहले मुंबई शिफ्ट हुआ था। अब फिल्मों में छोटे मोटे रोल कर थोड़ा पैसा कमाने लगा है। जब भी जयपुर आता हर बार ये ज़रूर कहता था, यार फ्लाइट लेट थी। विक्रांत को उसे देखकर बड़ी कोफ्त होती थी। दोस्त ने विक्रांत को बड़े जोर से गले लगा लिया। विक्रांत को लगा जैसे मुंबई से उसके नाम की सुपारी लेकर उसे गला घोंट कर मारने ही आया हो।
आओ विक्रांत भाई, जरा कॉफ़ी पीते हैं, तुमसे खास काम भी है। बिना काम कभी आते हो तुम? अरे यार, ये क्या बात कह दी, आदमी उसी के पास जाता है जो उसे अपना लगता है। मैं तो दोपहर में ही आ जाता, पर फ्लाइट लेट हो गई थी। साला फेंकू, पियोन छोटे लाल ने कल ही तो तुझे गरीब रथ ट्रेन से उतरते देखा था, विक्रांत मन में बड़बड़ाया। अभी तो मुझे एक बहुत ज़रूरी काम से जाना है भाई, रात को मिलते हैं। गला कुछ तर हो तो बात बने। साले, खुद फ्लाइट से आते जाते हो और मुझे हमेशा कॉफ़ी में टरका देते हो, विक्रांत ने ताना मारा। हाँ हाँ क्यों नहीं भाई, फ़ोन करता हूँ रात को, मिलते हैं अपने पुराने अड्डे पर। जैसे तैसे उससे पीछा छुड़ाकर विक्रांत ने बाइक स्टार्ट की। साइड मिरर में खुद को देखा तो शर्ट डेट पर जाने के लिहाज से थोड़ी फीकी नज़र आ रही थी। उसने तुरंत ऑफिस के पास के एक शॉपिंग मॉल की तरफ बाइक घुमा ली। एंट्री पर ही मेंस वेयर का एक बड़ा शोरूम था। उसने जल्दबाजी में एक चेक वाली गुलाबी शर्ट पसंद की, फिर वहीं चेंजिंग रूम में चेंज किया। जेब से कंघा निकाल कर अपनी जुल्फ़ें सेट की और शीशे में देखकर थोड़ा स्टाइल मारने की एक्टिंग की। स्मार्ट लग रहा है यार विक्रांत, वो इक्कीस की है तो तू छब्बीस से ज़्यादा का तो नहीं लग रहा, कहते हुए उसने खुद को आंख मारी। फिर घड़ी पर नज़र पड़ते हुए घबरा गया। पाँच बजने में केवल पाँच मिनट बचे थे। पेमेंट करके उसने बाइक दौड़ा दी। शर्ट बड़ी महंगी है यार विक्रांत, आज पता चला जब खुद पेमेंट करना पड़ा। जब से पूजा ज़िंदगी में आई है हर बीस पच्चीस दिन में एक ब्रांडेड शर्ट गिफ्ट करती है। बड़ा दिल है बेचारी का, सोचते हुए वो मुस्कुरा दिया। पाँच बजकर पाँच मिनट पर वो सीसीडी में हाफता हुआ दाखिल हुआ। तीन चार जोड़े बैठे हुए थे, कोई भी लड़की अकेली नज़र नहीं आई। थैंक गॉड मैं लेट नहीं हुआ। वो साइड में रखे एक सोफे पर सलीके से बैठ गया और एक बार फिर अपनी नज़र दौड़ाई। एक पत्रकार टाइप लगने वाला बूढ़ा आदमी अकेला बैठा कॉफ़ी पी रहा था। विक्रांत ये सोचकर सहम गया, कहीं यही तो नहीं जो फेक अकाउंट बनाकर मज़े लेता हो। वो इस दिशा में और सोचता कि उससे पहले ही एक खूबसूरत लड़की मुस्कुराती हुई कैफ़े में दाखिल हुई। विक्रांत झटके से खड़ा हो गया और लड़की की तरफ देखा। लड़की उसे नज़रअंदाज कर उन बुजुर्गवार की तरफ बढ़ गई और उनसे हाथ मिलाकर सामने बैठ गई। साला बुढ़ा, क्या किस्मत है, भजन कीर्तन की उम्र में सीसीडी में डेटिंग सेटिंग कर रहा है। विक्रांत बेचैनी से टेबल बजा रहा था। सवा पाँच हो चुके थे। तभी किसी ने उसके कंधे पर हाथ मारा। पलट कर देखा तो शब्द मुंह में और रक्त शिराओं में जम गया। उसकी गर्लफ्रेंड पूजा खड़ी थी। अरे विक्रांत, तुम यहाँ कैसे?
पूजा, वो उठकर खड़ा हो गया। तुम्हारी तो मीटिंग थी ना? आजकल मीटिंग सीसीडी में होने लगी है। हाँ हाँ, वो वो क्लाइंट ने यहीं बुला लिया, एक एड फिल्म की स्क्रिप्ट डिस्कस करनी थी। बड़ी कोशिशों के बाद उसके मुंह से कुछ बोल पिघले। पूजा अपनी दोस्त विजया के साथ थी। विक्रांत को विजया फूटी आंख नहीं सुहाती थी। पूजा तो सीधी थी, विक्रांत की बातों में आ जाती, पर विजया हमेशा पूजा को समझदारी की घुट्टी पिलाती रहती थी। मैं विजया के साथ शॉपिंग पर आई थी, अच्छा हुआ तुम मिल गए। जब तक तुम्हारा क्लाइंट नहीं आता हम साथ में कॉफ़ी पी लेते हैं। हेलो जी, की हाल है तुआडा? विजया बोल पड़ी। पंजाबी अक्सर तो तब बोलती थी वो जब उसके पास अपराधी के खिलाफ ठोस सबूत होता था। विक्रांत ने फीकी सी मुस्कान फेंकी, आओ बैठो। मन में तो वो बहुत डरा हुआ था, सही कहते हैं लोग, बुरे काम का बुरा नतीजा। यार इनको भी शॉपिंग को यहीं आना था, क्या करूं? अगर शिवाली आ गई तो ऐसी की तैसी हो जाएगी, और आज तो विजया भी साथ है, तीन ब्रेकअप कर चुकी है, लड़ने में एक्सपर्ट है, आज तो मुझे स्वयं ब्रह्मा जी भी नहीं बचा सकते। मुझे किसी तरह यहाँ से जाना होगा। विक्रांत का दिमाग फुल स्पीड ब्रॉडबैंड की तरह दौड़ रहा था। डियर, मैं एक बार क्लाइंट को फ़ोन कर लूँ? विक्रांत ने धीमे से पूजा का हाथ दबाया। पूजा ने घूर कर विक्रांत की तरफ देखा। करो करो, एक बार क्यों, जितनी बार चाहे करो, आखिर वो क्लाइंट है, और क्लाइंट तो भगवान होता है, क्यों विक्रांत जी? विजया ताली मारते हुए बोली। विक्रांत सोफे से उठा और थोड़ी दूर जाकर बात करने का अभिनय करने लगा। हाँ आप आए नहीं अभी तक, मैं तो वेट। फिर वापस लौटते हुए बोला, I am sorry यार, मुझे जाना होगा, उनके ऑफिस में ही डिस्कस करेंगे, तुम दोनों कॉफ़ी पियो, मैं पे कर देता हूँ। ओहो, ये तो बड़ा बुरा किया, शिवाली ने डेट कैंसिल कर दी। विजया बड़ी ज़ोर से हंसी। विक्रांत का चेहरा धूप में रंग उड़े कपड़े जैसा हो गया। पूजा का चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। विक्रांत, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि तुम इतने बड़े फ्लर्ट और झूठे इंसान निकलोगे। मेरे लिए तुम्हारे पास टाइम नहीं है और बीस इक्कीस साल की लड़कियों से फ्लर्टिंग करते हो, छुप छुप कर मिलने आते हो। How dare you cheat me. आसपास के लोग अपनी कॉफ़ी पर कम, इनकी बातों पर ज़्यादा नज़र देने लगे थे। माहौल लगातार गर्म होता जा रहा था। सुनो सुनो पूजा, ऐसा कुछ नहीं है, आओ यहाँ से बाहर चलते हैं, तमाशा मत करो प्लीज़, लोग देख रहे हैं। विक्रांत गिड़गिड़ाया। तमाशा? ओए तू जो कितना है वो की है, ड्रामेबाज। विजया बीच में कूद पड़ी। पूजा गुस्से में उठ खड़ी हुई और अपना पर्स संभालती हुई दंदनाती सीसीडी से बाहर निकल गई। विजया और विक्रांत ने उसे फॉलो किया। पूजा, ऐसा कुछ नहीं है डियर, शिवाली से मेरी काम के सिलसिले में मीटिंग थी। टाइट हग वाली मीटिंग? मैं ही हूँ शिवाली, तुमसे पंद्रह दिन से चैटिंग कर रही हूँ, समझे?
व्हाट? विक्रांत के चेहरे पर विश्वास उभर आया। जी हाँ मिस्टर कैसोनोवा, यही है आपकी जानू शिवाली, विजया व्यंग से बोली। सब कहते थे तुम सही आदमी नहीं हो, पर मैंने हमेशा तुम पर विश्वास किया, लेकिन तुमने साबित कर दिया है कि तुम वही हो जो लोग तुम्हारे बारे में कहते थे। फ्लर्ट सिक। पूजा की आवाज़ गुस्से और दुख से भर भर आ रही थी। यार प्लीज़, तुम ओवर रिएक्ट कर रही हो। मैं एक राइटर हूँ और लोगों की मेंटेलिटी जानने के लिए हल्का फुल्का मजाक बातचीत कर लेता हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं धोखेबाज हूँ, ये मेरे प्रोफेशन की डिमांड है। अच्छा, मुझे तो आज पहली बार पता चला कि फ्लर्टिंग भी किसी प्रोफेशन की डिमांड होती है। आज हग मांग रहे हो, कल बिस्तर में जा घुसोगे। मैं अब तुम्हारे साथ एक पल नहीं रह सकती। प्यार में कभी छुपाया नहीं जाता। तुमने हमेशा मुझसे झूठ बोला। छुपाता वही है जिसको डर होता है और डरता वही है जो गलत होता है। रिश्ते तभी चलते हैं जब उनमें ट्रांसपेरेंसी हो। पूजा गुस्से में बोली। तुम्हारे पास तो प्यार की हमेशा एक नई परिभाषा रहती है। मैंने पहले ही दिन कह दिया था कि सोशल मीडिया कभी हमारे रिलेशन के बीच नहीं आएगा। मैं बस आज के यूथ की मेंटेलिटी जानने को। मैं तो दो साल से आई हूँ, पिछले कई सालों से तुम फेसबुक पर फ्लर्ट ही कर रहे थे। क्या उतना काफ़ी नहीं है मेंटेलिटी जानने को? बड़े राइटर बनते हो, उसी एक्सपीरियंसेस को तोड़ मरोड़ के लिखते रहो या उम्र भर फ्लर्टिंग ही करोगे? खैर जो करना है करो, मुझे क्या। सब खत्म तो कर ही चुके तुम, लेकिन याद रखना जो एक अच्छा इंसान ना हुआ वो अच्छा राइटर कैसे होगा? सुनो तो, चुप करो। इसीलिए मुझे देखते ही अपना व्हाट्सएप और फेसबुक ऑफ कर लेते थे। रात दो बजे तक ऑनलाइन रहते हो और मेरा मैसेज देखते ही लॉग आउट हो जाते हो। तुमने सोचा कि ये तो अंधी है और अंधी बनी रहेगी। अच्छा हुआ मैंने विजया की बात सुनी और देखो तुम्हारा आज सारा सच मेरे सामने है। It's all over Vikrant, you have betrayed me. पूजा ने गुस्से में कार का दरवाज़ा भड़ाक से बंद किया और कार स्टार्ट कर दी। फिर कार का शीशा नीचे करके आगे बोली, and don't you dare to call me ever. अभी तो तुम्हारे सारे दोस्तों को तुम्हारा सच बताऊंगी। बड़े देवता बने फिरते हो, सूरत इतनी भोली और काम छी। पूजा की आंखों में गुस्से के साथ साथ आंसू भी भरे हुए थे। उसने कार आगे बढ़ा दी। विक्रांत ने इधर उधर देखा, वो कई लोगों की तीखी नज़रों के निशाने पर था। वो सिर झुकाए हुए बाइक पार्किंग तक पहुंचा, बाइक स्टार्ट की और घर की तरफ मुड़ गया। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ये फ्लर्टिंग मेनिया उसे इतना महंगा पड़ जाएगा। आज सबके सामने बड़ी बेइज्जती हुई थी। कल ऑफिस तक भी खबर पहुंच जाएगी। गौरव टावर में वैसे ही बहुत भीड़ रहती है, पता नहीं कितने जानने वालों ने देखा होगा। वो पूजा को जानता था। गुस्से में वो वक्त, हालात, जगह सब भूल जाती थी और कई बार तो सड़क पर ही रोने, चीखने, चिल्लाने लगती थी। इस बार तो वाकई खुद उसकी गलती भी थी।
खैर छोड़ो, एक दो दिन में अपने आप ठीक हो जाएगी, विक्रांत ने खुद को दिलासा दी। रात तक पूजा का कोई फ़ोन नहीं आया। विक्रांत ने फेसबुक पर जाकर देखा तो पूजा नज़र नहीं आई। शायद उसने ब्लॉक कर दिया होगा। व्हाट्सएप पर भी डीपी ब्लैंक नज़र आ रही थी, मतलब हर जगह से ब्लॉक कर दिया। शिवाली वाला प्रोफाइल भी डीएक्टिवेट हो चुका था। मुंबई वाला दोस्त रात को पीने के लिए इनवाइट कर रहा था, पर वैसे ही आज विक्रांत अपमान का घूंट पेट भर के पी के आया था। उसे तबीयत खराब होने का बहाना बना दिया। रात में दो पैग नीट ही लगा लिए ताकि तकलीफ़ कुछ कम हो जाए। अगला दिन ऑफिस में निकल गया, एकदम शांति थी। विक्रांत को इतनी खामोशी की आदत नहीं थी। पूरे दिन पूजा का कोई कॉल या मैसेज नहीं। इस बार तो गुस्से में कुछ सुना भी नहीं रही थी। चोरी छुपे चाहे जो कर लो, पर अपराधी वही होता है जो पकड़ा जाए। उसका मन दुखी था। अब उसे वाकई अपराध बोध होने लगा था। घर आकर बेचैनी से छत पर टहलता रहा। जब रहा नहीं गया तो हिम्मत करके उसने पूजा को फ़ोन मिलाया। पूजा ने फ़ोन काट दिया तो दोबारा हिम्मत नहीं हुई। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि आज वो पूजा को इतना मिस क्यों कर रहा है। वैसे तो वो उससे बचने के बहाने ढूंढता फिरता था। सारी रात बेचैनी में फ़ोन के स्क्रीन देखते हुए कट गई। सुबह थोड़ी आंख लगी तो दरवाजे पर हुई खटखटाहट ने जगा दिया। वो झटके से उठा, पूजा होगी। अक्सर लड़ाई के बाद वो सुबह सॉरी बोलने आ जाती थी। उसने बड़ी उम्मीद से दरवाज़ा खोला, पर अगले ही पल उसकी उम्मीद बुझ गई। दरवाजे पर उसका दोस्त विमलेश था। दोनों एक ही गांव से थे और बारहवीं तक की पढ़ाई दोनों ने साथ ही की थी। क्या बात होगी भाई जी, दो दिन से थे थे मेरा फ़ोन ही कौन ही उठा रिया? बहुत बिजी था यार, फ़ोन साइलेंट पर ही रखा हुआ है दो दिन से। हम्म, सही है, बिजी लोग। आज रात की बस सु गांव जा रहा हूँ, घर में कुछ मरम्मत वगैरह करानी है, बहन की शादी पास आ रही है, आठ दस दिन में लौटूंगा, सोचा मिलता चलूँ। उसकी सारी बातें जैसे विक्रांत के कान के ऊपर से गुजर गईं। वो अनमना सा बिस्तर पर बैठ गया। विमलेश टेबल पर रखा कल का बासी अखबार उठाकर कुर्सी पर पसर गया। कुछ देर पेपर पढ़ने के बाद उसने विक्रांत पर उड़ती हुई सी नज़र डाली। चाय तो पिलाओ भाई जी। विक्रांत को न चाहते हुए भी उठना पड़ा। चाय पीते हुए विमलेश दुनिया जहान की बातें करता रहा, पर आज तो विक्रांत जैसे कहीं और ही खोया हुआ था। इतनी उदासी उसने अपने भीतर कभी महसूस नहीं की थी, जैसे अकेलेपन ने उसे बुरी तरह जकड़ लिया हो और उसे एक एक सांस लेने के लिए भारी मशक्क़त करनी पड़ रही हो। क्या बात है भाई जी, कुछ परेशान सा दिख रहा हो थे?
तबीयत पानी तो ठीक है? विमलेश को चिंता हुई। हाँ, बस काम ज़्यादा था तो नींद पूरी नहीं हुई, सिर दर्द हो रहा है। अच्छा थे आराम करो, घर कुछ भेजना हो तो शाम तक बता देना। विमलेश को विदा कर वो फिर लेट गया। आज खाना बनाने वाली भी नहीं आई थी। दिन के बारह बजे तक यूं ही बिस्तर पर पड़ा हुआ छत देखता रहा। तभी फ़ोन बजा। झटके से मोबाइल उठाकर देखा, लेकिन स्क्रीन पर ऑफिस लिखा देखकर मायूस हो गया। आज तबीयत ठीक नहीं है, आ नहीं पाऊँगा। हाँ, प्रोजेक्ट तो रेडी है, मैं थोड़ी देर में मेल कर देता हूँ। मोबाइल साइड में रखकर उसने तकिए में अपना मुंह ढक लिया। कितनी ही लड़कियां उसके जीवन में आईं और गईं, कुछ की तो अब उसे शक्ल भी याद नहीं। कुछ दिन साल स्मृति से ऐसे लोप हो जाते हैं जैसे कभी थे ही नहीं। कोई याद भी दिलाए तो याद नहीं आते और आ भी जाते हैं तो बहुत धुंधले से। पर पिछले दो सालों का बीता हर दिन उसे आज याद आ रहा था। विक्रांत ने सोचा भी नहीं था कि पूजा उसकी स्मृति में इतनी गहरी बसी हुई होगी। जब पूजा उसे याद दिलाती थी कि पहली बार हम यहाँ मिले थे, तुमने मुझे पहली बार तब छुआ था, ऐसे पहली बार किस किया था, तो वो इरिटेट हो जाता था। क्या पूजा एक ही बात बार बार करती हो? और वो मासूमियत से कहती, अच्छा लगता है अच्छी बातें याद करना। आज वो समझ पाया है कि वो हर लम्हा उसके प्यार में जीती थी, महसूस करती थी। प्रेम एक अदृश्य ऊर्जा की तरह होता है जो सिर्फ महसूस होता है और आदत बन जाता है। अक्सर लोग उस ऊर्जा के प्रति कृतज्ञ नहीं होते। जब वो ऊर्जा मिलनी बंद हो जाती है तो वो छटपटाने लगते हैं। तब एहसास होता है कि जीवन में बहुत कुछ अच्छा तो केवल उस ऊर्जा की वजह से ही था। मैंने हमेशा ही उसे इग्नोर किया। जब अपनी सहूलियत और मन हुआ तो वक्त दिया। सच ही तो है, अगर वो ऐसे किसी लड़के से अंतरंग होकर बातें करती और झूठ बोलकर मिलने जाती तो क्या मैं उसे माफ़ कर पाता? पूजा की नाराज़गी जायज़ है। क्या ये रिश्ता हमेशा के लिए टूट गया? क्या वो मुझे आखिरी बार माफ़ करेगी? इतने सवाल और पछतावा कि उसका सिर चकराने लगा। रात से कुछ खाया भी नहीं था। हिम्मत करके दोबारा पूजा को फ़ोन लगाया, उसने नहीं उठाया। विक्रांत ने थोड़ी देर सोचा और फिर एसएमएस किया, पूजा मेरा एक्सीडेंट हो गया है। दस मिनट बीत गए पर पूजा का कोई जवाब नहीं आया। जो लड़की उसके बुखार होने पर 25 किलोमीटर दूर से भागी आती थी, साथ में जूस, फल और न जाने क्या क्या ले आती थी, उसके लिए अदरक तुलसी की चाय बनाती थी और उसके बालों में तेल मालिश करती थी। आराम करो, मैंने ऑफिस से छुट्टी ले ली है, मैं यहीं बैठकर कुछ काम कर लूँगी। फिर मैं दो तीन घंटे सो जाता था। जब उठता तो काफ़ी हल्का महसूस करता था। सच, उसके साथ होने में ही कोई जादू था और आज उसे मेरे एक्सीडेंट की खबर से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। शायद बहुत नाराज़ है। एक बार और फ़ोन मिलाया, इस बार फ़ोन उठा लिया गया। हेलो पूजा, पूजा।
एक्सीडेंट हो गया तो मैं क्या करूं? मर जाते तो मुझे ज़्यादा खुशी होती। बुला लो उन्हीं में से एक को जिनके साथ फेसबुक पर आशिकी करते हो। सॉरी पूजा, अब आगे से। पूजा ने उसकी बात काट दी। प्लीज़ मुझे दोबारा फ़ोन मत करना। जिस तरह तुमने मेरा दिल तोड़ा है उसके बाद मुझे संभलने में टाइम लगेगा। मेरा विश्वास किरचे किरचे हो गया है। उम्र भर ये किरचे मेरी रगों में चुभेंगी। वो कुछ बोल पाता उससे पहले पूजा ने फ़ोन काट दिया। लड़ती सुनाती भी शायराना अंदाज में है, सोचकर विक्रांत के होंठों पर एक मुस्कान तैर गई। लेकिन जल्दी उसे एहसास हुआ कि उसका तो ब्रेकअप हो गया है, तो उसने फिर उदासी की मोटी चादर ओढ़ ली। पूजा की आवाज़ सुनकर थोड़ा आराम महसूस हुआ तो उठकर नहाने गया। नहाकर कपड़े ढूंढने लगा तो डार्क ग्रीन कलर की टी शर्ट हाथ में आई। ये भी पूजा ने उसे दी थी। पूजा हमेशा कहती थी, तुमको इतना प्यार कोई नहीं करेगा। सच्ची तो कहती थी, मैंने तो उसे दो साल में एक फूल तक नहीं दिया, कितना सेल्फिश हूँ मैं। उसे खुद पर बेहद गुस्सा आ रहा था। इंसान की ये फितरत होती है, जब तक उसे उसकी गलतियाँ गिनाओ वो चिढ़ता है, लेकिन जब उसे उसकी गलतियों के साथ अकेला छोड़ दो तो कुछ समय में उसे खुद ब खुद अपनी गलतियों का एहसास हो जाता है। जो समझदार होते हैं उन्हें जल्दी हो जाता है और वो सब संभाल लेते हैं, और जो मगरूर होते हैं उन्हें वक्त समझा देता है, हमेशा के लिए अकेला करके। इस मामले में विक्रांत वाकई समझदार था कि उसे दो दिन में ही अपनी भूल का एहसास हो गया। उसने फिर एसएमएस किया, चाहे गालियाँ दे लो पर यूँ रिश्ता ना तोड़ो, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊँगा, आई रियली लव यू. कोई जवाब नहीं आया। ये वही पूजा थी जो उसके एक एसएमएस के जवाब में एसएमएस की झड़ी लगा देती थी। वाकई ये तो ब्रेकअप ही हो गया लगता है, क्या करूं? राजेश भाई से सलाह लेता हूँ। राजेश विक्रांत का जिगरी दोस्त था, खुद का बिजनेस था, बीवी बच्चों वाला शरीफ आदमी। वो हमेशा विक्रांत को समझाता था, यार उम्र बढ़ रही है, शादी ब्याह कर ले, कब तक यूँ इधर उधर टाइम पास करेगा। उसने फ़ोन मिलाया, राजेश भाई बड़ा ज़रूरी काम है, अभी मिलना है। अच्छा तो शोरूम पर आ जा। नहीं भाई मेरी तबीयत ठीक नहीं, इतना दूर नहीं आ पाऊँगा। अरे क्या हुआ? अच्छा तो ऐसा कर, गौरव टावर आ जा, सीसीडी में मिलते हैं। सीसीडी का नाम सुनते ही विक्रांत घबरा गया। अब तो वो अगले डेढ़ दो साल तक उधर का रुख नहीं करेगा। नहीं आप मुझे वर्ल्ड ट्रेड पार्क की फूड कोर्ट में केएफसी में मिलो, कुछ खा भी लेंगे, कल रात से कुछ नहीं खाया। क्यों नहीं खाया, व्रत रखा है क्या? पतिव्रता पत्नी पाने को? राजेश जोर से हंसा। राजेश भाई मैं परेशान हूँ, आपको मजाक सूझ रहा है। विक्रांत चिड़चिड़ाया। अरे बाबा ठीक है, आता हूँ आधे घंटे में। विक्रांत को वर्ल्ड ट्रेड पार्क में पहुँचे पौन घंटा हो गया था, पर राजेश का कुछ अता पता नहीं था। दो बार कॉल भी किया पर वो फ़ोन भी नहीं उठा रहा था। विक्रांत बेचैनी से बार बार घड़ी देख रहा था। सब अपनी सहूलियत देखते हैं। पूजा तो मेरी एक कॉल पर भागी चली आती थी, एक बार मान जाए तो एकदम सुधर जाऊंगा।
तभी पसीना पोंछता हुआ हैरान परेशान सा राजेश नजर आया। विक्रांत ने हाथ हिलाकर इशारा किया। न दुआ न सलाम, राजेश तो आते ही बरस पड़े। अरे यार क्या हो गया, तूने तो मुझे डरा ही दिया था, अच्छा खासा तो दिख रहा है तू। ये डब्ल्यू टी पी वाले भी ना पार्किंग से उधर आने में पूरे पंद्रह मिनट लग जाते हैं। आज तो कार भी तेरी भाभी ले गई, गर्मी में बाइक पर भागता हुआ आया हूँ, उस पर टायर पंक्चर हो गया। मैं तो भाई मैं परेशान हूँ। विक्रांत ने उनकी बातों पर लगाम लगाई, वरना वो अगले आधे घंटे तक चुप होने के मूड में नहीं दिखते थे। हाँ बोलना क्या हुआ, वही तो पूछ रहा हूँ। पूजा ने रिश्ता तोड़ दिया। हैं, क्या बात कर रहा है, क्यों, कहीं शादी वादी तो नहीं कर रही? मैं तो पहले ही कहता था बाल सफ़ेद होने को आए तेरे, शादी करो और ख़त्म करो झंझट। आजकल लड़कियां इतना इंतज़ार नहीं करती, पर तू मेरी कभी सुनता है? मुझे तो पहले ही। विक्रांत को फिर टोकना पड़ा। फिर उसने सारी कहानी उन्हें डिटेल में सुना दी। सारी बात सुनने के बाद राजेश भाई ने गंभीरता से मुंडी हिलाई। हम्म भाई गलती तो सौ परसेंट तेरी ही है। जानता हूँ, पर मैं उसे वापस पाना चाहता हूँ, उसे शादी करना चाहता हूँ। आप ही बताओ कैसे मानेगी? आपको बहुत मानती है, आप उसे समझाओ ना कि एक बार मिल ले, मेरा तो फ़ोन ही नहीं उठा रही। राजेश भाई थोड़ी देर गहन मुद्रा में सोचते रहे। इस बीच ऑर्डर लेने के लिए लड़का तीन बार चक्कर लगा चुका था। उसके चेहरे पर कुछ ऐसे भाव थे, ये जगह फोकट में बैठने को नहीं है। आते सुबह से कुलबुला ही रही हैं, जिंदा रहा तो फिर आगे सोच पाएंगे। ये सोचकर विक्रांत जाकर कुछ ऑर्डर कराया। देख, उसे अपना फेसबुक पासवर्ड दे दे, लेकिन पहले अपने पुराने पाप मिटा देना। मुझे तो यही आखिरी रास्ता दिखता है। दो साल पहले इसी वजह से मेरे तलाक की नौबत आ गई थी, तब मैंने भी यही किया था। तब से एकदम सुकून और शांति है। इन कामों में थोड़ी देर का सुख मिलता है, बाकी हमेशा तनाव बना रहता है। तुम भी सुधर जाओ। ऑर्डर आ गया था। विक्रांत को हमेशा से के एफ सी का चिकन पसंद था, पर आज वो स्वाद नहीं आ रहा था। खाते हुए वो एक अंधभक्त की तरह राजेश भाई की बातों पर लगातार सिर हिलाकर सहमति जता रहा था। और हाँ, पूजा के लिए एक अच्छी सी अंगूठी खरीदो, डायमंड रिंग ही लेना, पैसे बचाने के चक्कर में मत रहना। मैं उससे बात करके शाम को मिलने को राजी करता हूँ। तुम मिलो, पहले उसे पासवर्ड देना, फिर शादी के लिए प्रपोज करते हुए अंगूठी पहना देना, समझे कुछ? हम्म, विक्रांत ने मुंह में चिकन का पीस ठूंसते हुए कहा। अरे क्या हूँ, मेरी बीबी तो डायमंड सेट पर राजी हुई थी, ऊपर से सब ससुराल वालों के सामने कान पकड़कर माफ़ी मांगनी पड़ी थी, सो अलग। बड़ी बेइज्जती हुई थी यार। उसने चिकन खाना छोड़कर राजेश को गले से लगा लिया। थैंक यू राजेश भाई, आप मेरी लाइफ सेविंग जैकेट हो। दोस्त वाकई भगवान का रूप होते हैं, तारणहार।
शाम तक पुराने काले कारनामे मिटाकर उसके दिल का बोझ काफ़ी हद तक कम हो गया था। पूजा सच कहती थी, जब प्यार है तो छुपाना कैसा, छुपाता वही है जो गलत होता है। राजेश का फ़ोन आ चुका था। पूजा मिलने को तैयार है, लेकिन सिर्फ दस मिनट को, इससे ज़्यादा वक्त नहीं है उसके पास। वो खुशी से तैयार होने लगा। उसने सोचा शेव कर लूँ, नहीं नहीं रहने देता हूँ, थोड़ी बढ़ी हुई शेव से ज़्यादा दुखी दिखूंगा तो उसका दिल पिघलेगा। उसने जौहरी बाज़ार जाकर एक खूबसूरत डायमंड रिंग खरीदी। अब डायमंड रिंग की वजह से थोड़ा कॉन्फिडेंस फील कर रहा था। भले ही एकदम से माफ़ ना करे, पर डायमंड को नहीं ठुकरा पाएगी। रास्ते में उसने एक फूलों की दुकान के सामने अपनी मोटरसाइकिल रोकी। एक बड़े से गुलाबों भरे बुके की तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि दुकान पर बैठा कमज़ोर सा सांवला लड़का बोल पड़ा, पाँच सौ रुपये का है भैया। पाँच सौ सुनते ही विक्रांत ने अपने हाथ को उस बाल्टी की तरफ मोड़ दिया जिसमें सिंगल गुलाब रखे थे। यार छोटू, बाइक पर इतना बड़ा बुके कैसे ले जाऊंगा, ऐसा करो एक गुलाब दे दो। लड़के ने कुछ निराश होते हुए एक गुलाब का फूल उसकी तरफ बढ़ा दिया। बीस रुपये। अरे यार दस दस रुपये में आते हैं। भैया दस रुपये में तो गुलाब की डंडी मिलेगी। लड़का गुलाब वापस बाल्टी में डालने लगा। अच्छा लाओ दे दो, इतना अकड़ काहे रहे हो, बित्ते भर के हो नहीं और अकड़ पहाड़ जितनी। विक्रांत ने जल्दी से उसे बीस का नोट दिया और गुलाब के फूल को लेकर बड़ी एहतियात से अपने शर्ट के अंदर डाल लिया। पूजा बाहर पार्किंग में ही खड़ी मिल गई। हेलो पूजा, जल्दी बोलो क्या काम है? पूजा रुखाई से बोली। पूजा का चेहरा सूजा हुआ था, आंखें भी छोटी दिख रही थीं। लगता है सारी रात रोई है, विक्रांत ने गहरी सांस लेते हुए सोचा। विक्रांत ने शर्ट से गुलाब का फूल निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाया, लेकिन पूजा ने मुंह फेर लिया। प्लीज़ यार, अंदर बैठकर बात करते हैं। अंदर नहीं जाऊंगी, कार में बैठो। विक्रांत चुपचाप पूजा के पीछे उसकी कार की तरफ बढ़ गया। सिर्फ राजेश भाई साहब के कहने पर आई हूँ, वरना मैं तो तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। अब जल्दी बोलो जो भी बोलना है। पूजा ने कार स्टार्ट कर दी। पूजा, क्या दो साल का रिश्ता एक झटके में टूट सकता है? दो साल से तुम धोखा ही तो दे रहे हो। एक तरफा रिश्ता था, मेरी तरफ से मैंने तोड़ दिया। मुझे नहीं रहना तुम जैसे फ्लर्ट आदमी के साथ। अरे यार मैं सुधर गया हूँ। ये पूजा ने उसकी बात काट दी। बड़ी तेज रफ्तार है तुम्हारे सुधरने की, दो ही रात में सुधर गए। मेरा फेसबुक पासवर्ड तुमको मैसेज किया है, जिसे चाहो उसे ब्लॉक कर दो। बाहर में जाओ, मुझे नहीं चाहिए। मैंने तो तुम्हें ही ब्लॉक कर दिया है हमेशा के लिए। ऐसा मत बोलो डार्लिंग, मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बिना।
फालतू रोमांटिक बनने की कोशिश मत करो, चीप लगता है विक्रांत। पूजा की नज़रें सड़क पर थीं। विक्रांत ने उसकी तरफ मजबूरी से देखा। वो समझ नहीं पा रहा था कि अंगूठी देने का मूड और माहौल कैसे बनाए। पूजा तो एकदम भन्नाई हुई थी। कुछ देर खामोश रहने के बाद विक्रांत ने ब्रह्मास्त्र की तरह जेब से अंगूठी का डिब्बा निकाल लिया। पूजा, मैं खुद को पूरी तरह तुम्हें सौंप रहा हूँ, प्लीज़ शादी कर लो मुझसे। पूजा ने तुरंत ब्रेक लगाया और अविश्वसनीय नज़रों से उसे घूरा। एक साल से तो तुम शादी टालते रहे, अब दो दिन में कैसे राजी हो गए? इसलिए ना कि कहीं यह सीधी सादी लड़की मेरे चंगुल से न निकल जाए। मैं तुम्हारी किसी बात में नहीं आने वाली, समझे तुम? प्लीज़ पूजा, गलती का एहसास तो एक पल में होता है और मैंने तो पिछले अड़तालीस घंटों में एक एक पल खुद को कोसा है, पल पल मरा हूँ। विक्रांत की आंखों में आंसू आ गए। पूजा उसकी आंसू देखकर चिढ़ गई। मेरे सामने ये घड़ियाली आंसू मत बहाओ, मैं तुम्हें किसी भी सूरत में माफ़ नहीं करूँगी। पूजा, तुम ही तो कहती थी कि प्यार में माफ़ कर देना चाहिए। एक आखिरी मौका दो, मैं साबित कर दूंगा कि मैं तुम्हें सच्चा प्यार करता हूँ। पूजा कुछ कहना चाहती थी, लेकिन विक्रांत ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। सच डियर, चाहे तो कुछ दिन आजमा लो। अच्छा ऐसा करो कि प्रोबेशन पर रख लो, मैं हाउस हस्बैंड बनकर रह लूँगा। पूजा की हंसी छूट गई। उसने विक्रांत को गले लगा लिया। विक्रांत को ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उसके जलते हुए शरीर पर पहली बारिश की बूंदें गिरने लगी हों। विक्रांत ने पूजा की उंगली में अंगूठी पहना दी और राजीनामा होने के बाद दोनों डिनर करने एक रेस्टोरेंट में घुस गए। अभी आप सुन रहे थे इरा टाक जी की लिखी हुई कहानी फ्लर्टिंग मैनिया, एक आधुनिक प्रेम कथा। आशा है आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।